और एक बड़ी खबर Pratapgarh से है। समाजवादी पार्टी के कार्यवाहक जिलाध्यक्ष gulshan yadav पर मुकदमा दर्ज हुआ है। गुलशन समेत दो अज्ञात पर कुंडा में केस दर्ज किया गया। जनसत्ता दल के समर्थक को धमकी देने का आरोप लगा है। मुकदमे की पैरवी करने पर gulshan yadav के नाम पर बाइक सवार दो लोगों पर धमकाने का आरोप लगा है। gulshan yadav, जिसने दो हज़ार बाईस का विधानसभा चुनाव कुंडा से विधायक रघुराज प्रताप सिंह उर्फ Raja Bhaiya के खिलाफ लड़ा था, अब उसकी मुश्किल बढ़ती हुई उस पर यह आरोप लगा है। गुलशन समेत दो अज्ञात पर कुंडा में केस दर्ज किया गया है। समाजवादी पार्टी के कार्यवाहक जिला अध्यक्ष gulshan yadav, उस पर यह मुकदमा दर्ज किया गया। यूट्यूबर एलविश यादव मामले की जांच अब तेज हो गई है। नोएडा पुलिस की तीन टीमें उसकी तलाश कर रही हैं। टीम दिल्ली, हरियाणा, मुंबई रवाना हो गई है। सूत्रों की माने तो एलविश ने अभी तक पुलिस से कोई संपर्क नहीं किया है। उधर पुलिस नोएडा के रेव पार्टियों का डेटा भी खंगाल रही है। बता दें कि एलविश पर रेव पार्टियों में सांप के जहर की सप्लाई करने का आरोप लगा है।
रेव पार्टी में स्नेक वेनम सप्लाई करने के मामले में कुल छह लोगों पर मुकदमा लिखा था, जिसमें एक शख्स एलविश यादव है जो बिग बॉस का विजेता है। फिलहाल पुलिस ने तीन टीमों का गठन किया है। तीन टीमें लगातार दबिश दे रही हैं और आपको बता दें दिल्ली, मुंबई और इसके अलावा हरियाणा में ये टीमें दबिश दे रही हैं। कुछ टीमें नोएडा में काम कर रही हैं जो एलविश यादव की प्रोफाइल चेक कर रही हैं, सोशल मीडिया का अकाउंट खंगाल रही हैं ताकि कुछ पुख्ता सबूत और पुख्ता चीजें हाथ लग सके। फिलहाल लगातार नोएडा पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन जारी रखे हुए है और आने वाले वक्त में देखा जा रहा है कि एक बड़ी कार्रवाई की जा सकती है। वहीं पुलिस अधिकारियों का यह भी कहना है कि अभी तक एलविश यादव या उसके परिवार की तरफ से कोई भी संपर्क नोएडा पुलिस से नहीं किया गया है। कैमरामैन प्रहलाद के साथ हिमांशु शुक्ला, न्यूज़ एटीन नोएडा।
आजमगढ़ में पुलिस का ऑपरेशन लंगड़ा जारी है। यहां पर पुलिस की बदमाशों से मुठभेड़ हो गई। इसमें एक बदमाश के पैर में गोली लगी, उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया। दरअसल चौदह अक्टूबर को प्रयागराज के रहने वाले शख्स का शव बरामद किया गया था। उसके शरीर पर गंभीर चोट के निशान थे। मामले की जांच में पता चला कि बदमाशों ने गाड़ी लूटकर उसकी हत्या कर दी थी। पुलिस ने जब एक बाइक पर तीन लोगों को देखा तो रुकने का इशारा किया। इस पर भाग रहे बदमाशों ने पुलिस टीम पर फायरिंग कर दी। पुलिस की जवाबी फायरिंग में एक बदमाश को गोली लग गई। बदमाश के पास से पुलिस ने लूट की गाड़ी, हथियार और कारतूस बरामद किए।
लगभग साढ़े छह बजे इस घटना में शामिल अभियुक्त अंकित सिंह पुत्र मृत्युंजय सिंह निवासी लहुआ कला थाना देवगांव को पुलिस मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार किया गया है। इस दौरान इसके दाहिने पैर में गोली लगी है और उपचार के लिए इसको अस्पताल भेजा गया है। अभियुक्त के पास से घटना में लूटी गई फोर व्हीलर गाड़ी, अवैध तमंचा और कारतूस बरामद किया गया है। एस ओ जी टीम और थाने की टीम के द्वारा इससे विस्तृत पूछताछ की जाएगी। पूछताछ के बाद प्रकाश में आए तथ्यों के आधार पर घटना के संपूर्ण अनावरण के संबंध में अलग से जानकारी प्रेषित की जाएगी।
बागपत में पुलिस ने मुठभेड़ के बाद चार शातिर बदमाशों को पकड़ा। मुठभेड़ के दौरान दो बदमाश गोली लगने से घायल भी हो गए। आरोप के मुताबिक बदमाश किसानों के ट्यूबवेल को निशाना बनाकर चोरी की वारदात को अंजाम देते थे। इनके पास से दो तमंचे बरामद किए गए हैं। बिनौली थाना पुलिस ने जंगल से इन बदमाशों को गिरफ्तार किया। पकड़े गए बदमाश मेरठ के रहने वाले हैं।
इनसे जांच में पता चला है कि इन, इनके द्वारा जो है जनपद में कई जगहों पे कई जगहों पे ट्यूबवेल की चोरी की गई है। चोरी की घटनाओं को अंजाम दिया गया है। बाकी और जांच की जा रही है। इनके पास से दो अवैध तमंचे, दो खोखा कारतूस, दो जिंदा कारतूस और भारी मात्रा में चोरी किए गए ट्यूबवेल के सामान बरामद हुए हैं। इस बरामदगी और गिरफ्तारी के संबंध में थाना से बिनौली पे आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।